मां पितामबर प्रोडक्शन द्वारा प्रोड्यूस पंच साथ निभाई हा सजन्वा हमार की शूटिंग आजकल उत्तर प्रदेश के चुनार इस्थेद कोलन गाउं में चल रही है कोलन गाउं के कोलन दर्मार में फल्म का अंतिम सीन फल्माया गया है जहां अभिनिता कुनाल सिंग के बेटी अकास सिंग की शादी तनूश्री से पंकज चौबे की शादी प्रियंका महराज से और मनोस टाइगर की शादी स्वीटी सिंग से कराए गई है ये तीनों शादियां कोलन गाउं के बड़े बुज़ुर्गों की मौजूदगी में बनाई गई अब आप सोच रहे होंगे कि इन तीनों ने कोलन गाउं में शादी कर ली है क्या तो आपको बता दें कि ये रियल नहीं रिल लाइफ की शादी है बोज़पुरी फिल्म साथ निभाई हर सजनवा हमार के अंतिन सीन के लिए ये तीनों शादियां कराए गई है इस शीन में कोलन गाउं के ग्रामीनों ने बड़ चड़ कर हिस्सा लिया है और रिल लाइफ की शादी को रियल शादी की तरह बना दिया गया है इस अफसर पर सदा बहार अभिनेता कुनाल सिंग और अभिनेतरी पाखी हेगड़े भी मौजूद थी इस दोरान कुनाल सिंग ने कहा कि कोलन गाउं के लोगों ने हमी शूटिंग करने में काफी सहयोग किया है यहां हम पिछले 10 दिनों से शूटिंग कर रहे हैं और गाउं के लोग हमें पूरा सहयोग दे रहे हैं साथ ही अभी हम 22 नवंबर तक यहां और शूटिंग करेंगे जसके लिए मैं सभी गाउंवालों का तही दिल से शुक्रियादा करना चाहता हूँ इधर गाउं के रमाकान सिंग ने बताया कि जब से यहां फिल्म की शूटिंग शुरू हुई है तब से गाउं के लोगों में एक अलग तरह की उमंग जाग गई है कि हमारे गाउं में फिल्म की शूटिंग हो रही है तो वे अपने रिष्टेदारों को बता रही है कि गाउं में फिल्म बनाने वाले आए हैं और वाओ यहाँ पर फिल्म साथनी भईया सा जनवा हमार की शूटिंग कर रहे हैं और वो सभी की शूटिंग देखने देते हैं हम सबी गाउं के लोग फिल्म की पूरी टिंग का सहयोग और मदद कर रहे हैं फिल्म की कहानी नारी शशक्ति करन पर अधारी थे फिल्म साथ में भाईया सजन्वा हमार के लर्देशक निर्माता अभिनेता पंकज चौबे ही है नेक्स्ट नाइन न्यूज बोजपुरिया से ममता की रिपोर्ट